मैं तो मंदिर के पुजारियों से कह रही हूँ, हाथ जोड़कर मेरा निवेदन है, इनकी टांगे तोड़ दो।
किन की?
जो मंदिरों में आए आपके, आप भगाते हो ना इनको, अपमानित करते हो, और लोग मूवमेंट चलाते हैं कि भैया मंदिर से अपमानित करके भगा दिया, भगा दिया, हमारा अपमान कर दिया।
तो फिर दलित कहाँ जाए पूजा पाठ धर्म के लिए?
कहाँ जाए? बुद्ध विहारों में जाओ, क्या बुद्ध विहार नहीं है इस देश?
उनकी तो बुरी हालत हुई पड़ी है बुद्ध विहारों की, तो जाले लग रहे हैं उनके यहाँ पे।
तो जाकर के सफाई कौन करेगा? अगर कहीं से शैतान आएंगे कि सफाई करने के लिए? जिनके बुद्ध विहार हैं, जिनको मंदिरों में सुरक्षा नहीं मिलती, सम्मान नहीं मिलता, जाओ जाले साफ करो। लेकिन तुम क्या करते हो, वहां जाके बीड़ी सुलगाते हो, वहां जाके ताश खेलते हो, और उनके धर्म को जाकर के तुम जो है कहते हो लो जी पंडित जी पूजा के थाल में हमारे 500 रुपये रख लो। तो तुम्हारा जब तक दिमाग सही दिशा में नहीं आएगा, तुम्हारे बच्चे, तुम और तुम्हारी महिला सुरक्षित नहीं रहेंगी, ना तुम्हारे अधिकार सुरक्षित रहेंगे। तुम्हारा जीवन ऊंचा अगर होगा तो नौकरियों से होगा, रोजगार से होगा, उद्योगों से होगा, कंपनियों से, फैक्ट्रियों से होगा, पैसों से होगा, आर्थिक आज़ादी से होगा, राजनीति के शीर्ष पर जाने से होगा। धर्म में लगे रहिए और देश की बागडोर हम संभाल रहे हैं, और इसको जैसे भी होगा चार पूंजीपतियों के हाथ में दे करके वो बेच बाच कर अपना चले जाएंगे। और आप सड़कें भरते रहिए, आप आंदोलन करते रहिए, आप धार्मिक क्रांति करिए, बाकी जो आर्थिक क्रांति है वो चार देश के पूंजीपति कर ही रहे हैं। डॉक्टर ambedkar कांवड़ों में नहीं है, डॉक्टर ambedkar किसी रास्ते पर नहीं है, डॉक्टर ambedkar किसी मूर्ति में नहीं है, ना डॉक्टर ambedkar किसी जय भीम जय भीम में है। डॉक्टर ambedkar किताबों में है, डॉक्टर ambedkar विचारों में है, डॉक्टर ambedkar भारत संविधान के प्रत्येक आर्टिकल में है, डॉक्टर ambedkar कानून में है, डॉक्टर ambedkar आपके संसद में है, डॉक्टर ambedkar किसी कांवड़ यात्रा में नहीं है। तो देश का युवा भटका हुआ है, जब तक नहीं आएगा लाइन पर ऐसी बर्बाद होता रहेगा। और आपके देश की गंगाओं को साफ करने के लिए उन्होंने करोड़ों अरबों रुपए खा लिया, और आप उसी गंदी गंगा का पानी कंधे पर ढोकर के गर्व महसूस कर रहे हैं। तो ये तो तुम्हारी बुद्धिहीनता हुई ना, ये तो तुम्हारी मानसिक विकलांगता हुई ना। और तुम मानसिक विकलांग हो तो इसका मतलब ये तो नहीं हुआ कि कभी उठोगे ही नहीं। देखिए, जब सभी अपनी बहनों से राखी बंधवाते हैं और सभी भाई राखी बंधवाते हैं, तो जिन जिन लड़कियों का बलात्कार होता है वो किसकी बहनें हैं फिर? वो कहाँ से आती हैं? वो विदेश की बहनें आती हैं या किसी नेपाल की फेंकी हुई बहनें होती हैं? जब सभी बहनों का सम्मान कर रहे हैं और उनका राखी बांध करके बंधवा करके ये वादा दे रहे हैं कि बहन मैं तेरी सुरक्षा करूंगा, तो फिर इन बहनों की सुरक्षा क्यों नहीं हो रही? इन बहनों के बलात्कार क्यों हो रहे हैं? देश के अंदर लाखों केस बलात्कार के होते हैं और लाखों वो होते हैं जो अनरजिस्टर्ड होते हैं। मैंने तो आज तक मेरे भाई ने कभी राखी नहीं बंधवाई मुझसे, और देखिए वो मेरी सुरक्षा ऐसे करता है, रात दिन परछाई की तरह रहता है, मेरी गाड़ी चलाता है, मेरे खाने पीने मेरे सेहत का पूरा ध्यान रखता है। ठीक है। दूसरी बात, इस देश के अंदर नहीं, इस दुनिया के अंदर सबसे बड़ा उदाहरण दे देती हूँ, अगर दिमाग में आ रही हो तो। डॉक्टर ambedkar ने किसी औरत से भारत की राखी नहीं बंधवाई। अपने समकाल जब वो जिंदा थे राखी बंधवा सकते थे। उन्होंने ऐसा काम किया कि जब वो जीवित थे तब भी औरतों को लाभ मिला, और उनके जाने के बाद सदियां सदियां पीढ़ी दर पीढ़ी औरतें लड़कियां पैदा होती रहेंगी, और पैदा होने के बाद डॉक्टर ambedkar के दिए अधिकारों की बदौलत सुरक्षित होती रहेंगी।
देखिए, महिलाएं सबसे ज़्यादा इस भारत नहीं इस दुनिया के अंदर यदि घर की सबसे पहली हम कहें बेस है तो महिला है, क्योंकि बच्चे को संस्कार महिला देती है, माँ देती है, चाहे नेता हो, वकील हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कोई भी हो, देश का प्रत्येक नागरिक महिला की माँ की गोद से खेलकर बड़ा होता है। जैसे वो संस्कार देगी वैसा वो बड़ा हो जाएगा। माँ चाहे तो बुद्ध बना दे, माँ चाहे तो अंगुलीमाल बना दे। और उसके बाद है समाज, कि समाज का परिवेश क्या होता है। इसके ऊपर है सरकार की नीतियाँ, कि सरकार किन चीज़ों को प्रमोट कर रही है और किन चीज़ों को लाठियाँ बरसा रही है। तो जितना भी आडंबर देश के नागरिक ढोते हैं, महिलाएं हों, युवा हों, सड़कों पर अभी देख लीजिए कांवड़ियों ने खूब वो ढोई है, वजन ढोए हैं। तो अभी जिन बुजुर्गों की कंधे पर ढोकर के कुछ लड़कों की ऐसी तस्वीरें आई हैं, खुद की हालत ख़राब है, पैरों में छाले हैं।
बाबा साहब को ढो रहे हैं वो कांवड़ में,
हाँ, वो एक अलग विषय है कि वो अपने माँ बाप को कंधे पर लेकर ढो रहे हैं, लेकिन सरकारें वृद्धा पेंशन ख़त्म कर रही हैं, उसकी लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं, जो उनके जीवन को अच्छा बनाने के लिए, उनकी दवाई लाने के लिए, उनको लत्ता कपड़ा जो भी ज़रूरत होती है बुढ़ापे में, उनकी वृद्धा पेंशन ख़त्म की जा रही है। तो आपको जो राइट्स चाहिए, हमें इस आडंबर से कुछ नहीं मिला। अगर मिला है तो अधिकारों से मिला है, मिला है तो संविधान से मिला है।
लेकिन मेरठ में एसएसपी और जो डीएम है वो खुद फूल बरसा रहे हैं कांवड़ियों पर हेलीकॉप्टर से, योगी जी भी बरसा रहे हैं। तो धर्म तो मजबूत कर रहे हैं ना वो।
देखिए, वो यही जताना चाह रहे हैं कि आप धर्म में लगे रहिए और देश की बागडोर हम संभाल रहे हैं, और इसको जैसे भी होगा चार पूंजीपतियों के हाथ में दे करके वो बेच बाच कर अपना चले जाएंगे, और आप सड़कें भरते रहिए, आप आंदोलन करते रहिए, आप धार्मिक क्रांति करिए, बाकी जो आर्थिक क्रांति है वो चार देश के पूंजीपति कर ही रहे हैं।
दलित भी तो वही काम कर रहे हैं, दलित कांवड़ लेकर आ रहे हैं, बाबा साहब को लगा रखा है कांवड़ पर,
क्या कर रहे हैं दलित? दलित तो कांवड़ हो रहे हैं। हाँ हाँ हाँ, तो कावड़ हो रहे हैं ना, उससे क्या होगा, उनका क्या मिलेगा?
मतलब भटक रहे हैं जो कांवड़ लेकर के आ रहे हैं वो लोग।
बिल्कुल भटक रहे हैं। मैं तो कह रही हूँ, मैं तो कहती हूँ आप मेरे साथ जितने सड़कों पर उतरे हो ना, मेरे साथ एक दिन खड़े हो जाइए रोजगार के लिए, देखिए सरकारें ना हिल जाएं तो अलग बात है। तो जितने सड़कों पर गए हैं ना अभी कांवड़ों के ढोते हुए, जिस दिन ये लाठियां लेकर के, जिन लाठियों को सहारे ये पानी लेकर के आ रहे हैं, इस पानी को भरकर ला रहे हैं, और उसी गंगा को, उसी पानी को शुद्ध करने के लिए करोड़ों अरबों तुम्हारे सरकारें खा गई और लोग खा गए। अभी मैं कह रही हूँ कि जब तक गंगा साफ नहीं होगी, लेकिन देश की बैंक साफ कर दी उन्होंने, आपसे करवा रहे हैं कांवड़े ढोवा रहे हैं, और वो आपके देश की बैंक साफ कर रहे हैं। कोशिश करनी चाहिए, पर देश की सरकारें जिस दिन अंधविश्वास और आडंबर को स्वीकार कर लें और उसी पर सारा काम कर लें, हालांकि सत्ता का कोई भी लोकतंत्र में ना तो धर्म होता है और ना ही वो किसी धर्म को डिमोरलाइज कर सकती है, ना ही उस धर्म को अपडेट कर सकती है, यानी कि उसको क्या कहते हैं, मजबूत कर सकती है।
लेकिन जो योगी मोदी की सरकार स्पेशली जैसे मध्य प्रदेश में हो गई, वो तो धर्म के इर्द गिर्द घूम रहे हैं, सब चीज़ें कर रहे हैं, वो कांवड़ियों के पैर भी दबाते हैं, उनके लिए बड़े बड़े कैंप लगा रहे हैं, वो काफ़ी बजट भी, राम मंदिर का निर्माण भी कर रही है सरकार, लोग ऐसा कहते हैं।
देखिए, राम मंदिर का कितना हल्ला मचा, ठीक, राम मंदिर बन गया। इस राम मंदिर के बाद भी भूखमरी, गरीबी, इस देश के अंदर महिला अत्याचार, इस देश के अंदर बेरोजगारी बरकरार है और ऊंचाई पर चढ़ी है। जहां लाखों नौकरियां निकलती थी, आज हजारों भी नहीं निकल रही हैं। भाई सबसे पहली ज़रूरत तो इंसान का पेट है, इस शरीर पर रहने वाले कपड़े हैं, इस जहां सोएगा उसके लिए छत है। जब उसकी बेसिक नीड्स जो है वो आप पूरी नहीं कर पा रहे हो।
धर्म से रोजगार नहीं मिलता।
मिल रहा होगा जो जो कमाया है, मजदूरी की है। मैं तो देख रही हूँ जो खेतों में कर करके धान लगा लगा करके जो 200-200 400-400 रुपये कमाए थे ना, वो भी कांवड़ ले जाने में लगा दिए है ना, रोजगार मिलता है।
लोग कह रहे हैं कि जो उत्तराखंड में जो व्यापारियों का बड़ा अच्छा लाभ हुआ इस बार, लाखों रुपए कमा लिए साल भर के लिए उन्होंने।
हाँ हाँ हाँ, बता रही हूँ ना, व्यापारियों का किसका होता है। वहाँ बैठा हुआ पांचवी फेल पंडा पुजारी जो इतना लंबा तिलक लगा लेता है और गुड़ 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 जो भी करता है वो अपने, और चार मंत्र बोलता है उसमें से तीन चबा जाता है और उसको उल्लू बना देता है, क्योंकि उसने कभी संस्कृत पढ़ी नहीं। जब पढ़ने को आया तो उन्होंने इंग्लिश पकड़ के आगे की रेस लगा ली। तो वो क्या करता है, इसी तरह से उल्लू बना करके वहाँ पे वो पूरे साल भर का कमा लेता है और ये पूरे साल का कमा करके वहाँ पे चढ़ाई जाते हैं। और यही सरकार चाहती है कि केवल देश के अंदर जो 3-3.5% लोग जिसने कहा कि हम देश के बुद्धिजीवी हैं, जो भारत के अंदर बुद्धिजीवी कहलाया, जो खुद को ब्राह्मण कहता है, जिसने ज्ञान अर्जित करने का सारा अधिकार अपने हाथ रखा, लेकिन मैं कहती हूँ इस बुद्धिजीवी वर्ग ने इस देश को ऊंचा उठाने के लिए कोई काम नहीं किया, सिर्फ अपना पेट भरने के लिए, अपने बच्चों का पेट भरने के लिए काम किया। जैसे जोंक होती है, जोंक जानते हैं, जोंक होती है गांव में जब हम धान लगाते हैं, मैंने लगाए हैं धान बचपन में।
जाती दूसरी बसों पर
हाँ, जोंक क्या होती है, पशु का नहीं इंसान का भी, टांगों में चिपक जाती है, खून पीती है। जोंक के शरीर पर 32 लेयर होती हैं, 32 लेयर होती है और हर लेयर में एक दिमाग होता है। 32 लेयर का मतलब उसके पास 32 दिमाग होते हैं और वो 32 के 32 दिमाग खून पीने के लिए इस्तेमाल करती है। वैसे ही इस देश का बुद्धिजीवी वर्ग जो खुद को, जो ब्राह्मण, जो एक वर्चस्ववादी समाज कहता है, उसने अपने पूरे 32 के 32 दिमाग, जो भी उसके पास बुद्धि थी, उसने उसका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ अपने सुख सुविधा के लिए किया, ना कि देश के लिए किया, ना कि देश के उस यूथ के लिए किया, ना देश की महिलाओं के लिए किया, ना देश की तरक्की के लिए किया। और आज भी वह जातियां बना करके बांट कर जो भारतीय संविधान लागू होने से पहले थी, आज भी उन्हीं को बरकरार रखना चाहता है, क्योंकि उनको बरकरार रखने से उनका ठाट बाट बना रहेगा, उनकी जो सुविधा भोगी जिंदगी है वो उनकी बरकरार रहेगी और वो ऐसे ही बनाए रखना चाहते हैं। तो ये तो इन दबे कुचले दलितों पिछड़ों को, इनको मरे गिरोह को समझना चाहिए कि टांगे तोड़ तोड़ करके तुम वहां जा रहे हो। मैं तो मंदिर में, मैं बिल्कुल, मैं तो मानसिक रूप से वो दबा है, कुचला है, वो ऐसा है, उसी के हक को खाने के लिए जिस बंदूक में गोलियां भरी जाती हैं ना, उसी बंदूक की गोलियों के नहीं कारतूस को बनाने का काम, बारूद भरने का काम ओबीसी करता है कि लो जी मारो और फिर छाती देता है।
वो भी ओबीसी भी दबा कुछ ला ओबीसी, वो तो दलितों पर अत्याचार करता सदा,
तो इससे बड़ा मूर्ख कौन होगा? यह है सुरक्षा का वादा। जब डॉक्टर ambedkar ने मैटरनिटी लीव के लिए, जब डॉक्टर ambedkar ने महिलाओं को जो क्या कहते हैं शादी के बाद बच्चा ग्रहण करने के लिए, और उसके बाद वो कहते हैं कि समान अवसर, जैसे पुरुष अगर समान कुर्सी पर समान शिक्षा लेकर के वहां जाने का अधिकारी है तो महिला को भी समान वेतन मिलेगा और समान कुर्सी पर जाकर के वह अपना काम कर सकती है।
तो रक्षा कर रहे हैं बाबा साहब पूरे देश में बहनों की।
डॉक्टर ambedkar इस भारत में आज जीवित नहीं है, फिर भी उनका दिया कानून, उनके दिए अधिकार औरतों की रक्षा कर रहे हैं। और जब ये राखी बंधवाने वाले भाई रेप कर देते हैं ना, तब भी डॉक्टर ambedkar का ही दिया कानून उस थाने में जाकर के काम आता है और उस कोर्ट के अंदर जाकर काम आता है। उन्हीं धाराओं के तहत उसको न्याय मिलता है जिस धारा के तहत डॉक्टर ambedkar उसको न्याय लिख कर दे गए। देश के अंदर कभी मूर्तियों की आपने देखा होगा, राम की मूर्ति नहीं तोड़ी जाती, कृष्ण की नहीं तोड़ी जाती, किसी देवी देवता की नहीं तोड़ी जाती, किसी और महापुरुष की भी नहीं तोड़ी जाती, सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर ambedkar की ही क्यों तोड़ी जाती? कभी आप लोग सोचते हैं इस बात को? क्योंकि डॉक्टर ambedkar के कारण इन लोगों ने जिन औरतों को ये जब मन चाहे तब उनके साथ रेप कर लेते थे, दलितों के घर में मकान में दरवाज़ा लगाने का अधिकार नहीं था, और दरवाज़ा लगाने का अधिकार केवल इसलिए नहीं था ताकि उनके घरों में जाएं, बलात्कार करें और पीछे की कुंडी भाग जाएं, निकल कर चले जाएं, खटखटाना ना पड़े, रात बेरात जब भी इनके मूड में उठे उनकी बेटियों के पास पहुंच जाएं। ठीक, उन दलितों के घरों में मकान में छत डालने का और दरवाज़ा लगाने का अधिकार दे दिया, इसलिए नफरत करते हैं। ठीक, जो लोग इनकी गुलामी करते थे, जो लोग इनके घरों में जाकर के पानी ढोते थे, इनकी भैंस का गोबर उठाते थे, इनका मैला उठाते थे, इनके ये हक देते थे और उसको ये कट्टे में भर के और टोकरी में भर के सर पे रख कर ले जाते थे, चाहे उससे कितनी भी घिनारी हो, चाहे बारिश पड़ जाती थी तो उनके शरीर पर चाहे वो मैला पूरा धो देता था। ये उन लोगों को डॉक्टर ambedkar अधिकार दे गए, उनको नौकरी में अधिकार दे गए, उनको संविधान के तहत सारे समानता के अधिकार दे गए, न्याय पाने के अधिकार दे गए, इसलिए ये डॉक्टर ambedkar से घृणा करते हैं।
जो 131 दलित सांसद हैं जो कोटे से चुनकर जाते हैं, कुछ काम कर रहे हैं, लग रहा है वो समाज के लिए?
देखिए, जितने भी दलित सांसद हैं, जिस दिन जनता जाग गई ना, इनकी मूछें उखेड़ लेगी। और जनता को जागना चाहिए कि तुम्हारे घरों में जो तुमने सुविधाएं उठाई हैं वो सारी सुविधाएं किसी एक परिवार के लिए नहीं है। तुम सुरक्षित सीटों से चुन के गए तो सुरक्षित सीटों पर यही काम है कि तुम अपने समाज की बात रखोगे, लेकिन वह नहीं रखते हैं। वो अपनी पार्टियों के पपेट हैं, गुलाम हैं, जो वो कहती हैं वह वो बोल देते हैं, जो वो कहते हैं वो लिख देते हैं और साइन कर देते हैं। तो यह कारण जब तक इनकी मानसिक गुलामी नहीं जाएगी, ये कई लाख लोगों के, 5 से 7 लाख लोगों के प्रतिनिधि करते हैं, जब ये उसके प्रतिनिधित्व नहीं कर सकते सही तरीके से, तो समाज को इनसे सवाल करना चाहिए। और सवाल तब करेगा समाज जब जागरूक होगा। हम तो समाज से यही कहते हैं कि आप अपने अपने जितने आपके MP चुनकर जा रहे हैं, इनके गिरेबान में हाथ डालिए, इनसे पूछिए, नजरें मिलाइए कि तुम कर क्या रहे हो। और ये नजरें तब मिला पाएंगे जब ये अपने वोट देते समय अच्छे नेता को चुनेंगे।